Neemuch के मेडिकल स्टोरों पर अब ड्रग्स भी बिकने लगा है। स्मैकची नशे के इंजेक्शन खरीदते हैं और नशा करते हैं। इस मामले में अरिहंत मेडिकल स्टोर का वीडियो सामने आया है, जिसमें मेडिकल संचालक नशेड़ी को ड्रग्स का इंजेक्शन बेच रहा है। इस खुलासे के बाद जहां मेडिकल संचालक मेडिकल बंद कर भाग निकला है, वहीं पुलिस जांच में जुट गई है। यह सनसनीखेज खुलासा भाजपा नेता रोशन वर्मा ने किया। उनके घर से कुछ दिन पहले एक साइकिल चोरी हो गई थी। दो चोर सीसीटीवी फुटेज में साइकिल चुराते देखे गए। रोशन वर्मा ने अपनी टीम के साथ इन चोरों का पता लगाया तो दोनों स्मैकची निकले। एक एकता कॉलोनी Neemuch निवासी करण उर्फ कन्नू है तो दूसरा बिहारगंज निवासी कान्हा जाटव। वर्मा ने इन्हें पकड़कर साइकिल के संबंध में पूछा तो उन्होंने बताया कि वे साइकिल बेचकर मेडिकल से ड्रग्स खरीदते हैं और एकता कॉलोनी में रानी नाम की महिला से स्मैक भी लेते हैं। साथ ही ड्रग्स बेचने वाले कई लोगों के नाम भी बताए। भाजपा नेता रोशन वर्मा ने शहर में फैलते नशे के कारोबार का खुलासा करने के लिए स्मैकची को मेडिकल स्टोर भेजा तो वह टैगोर मार्ग स्थित अरिहंत मेडिकल पर पहुंचा। मेडिकल वाले ने उसे 120 रुपये लेकर ड्रग्स का इंजेक्शन दे दिया। मेडिकल से ड्रग्स बेचते वीडियो रिकॉर्ड कर लिया गया और फिर पुलिस को सौंप दिया गया। रोशन वर्मा का कहना है कि Neemuch में ऐसे 2-3 मेडिकल स्टोर हैं जहां ड्रग्स बिकता है।
कल लगभग 7 बजे जब मैं घर आया तो मैंने देखा मेरी भतीजे की साइकिल गायब थी। तो ढूंढा हमने, नहीं मिली। उसके बाद फुटेज हमने चेक करे, फुटेज में एक संदिग्ध व्यक्ति, अज्ञात व्यक्ति दिखा और उस व्यक्ति की हमने जब पहचान करी तो आज सुबह करीबन 10 बजे करीब वो लड़का एकता कॉलोनी में पाया गया। मुखबिरों की सूचना के थ्रू हमारे को मालूम पड़ा कि ये लड़का वहाँ है। वहाँ से ये और एक इसका साथी जिसने साइकिल चोरी करी थी, दोनों को हमने पकड़ा और उनको पकड़ के हम जब ला रहे थे तो रास्ते में हमने उनसे पूछताछ की। पूछताछ में इसने बताया कि साइकिल मैंने बेच दी है। किसको बेची है? कोई अपने चौकन्ना बालाजी पुलिया के पीछे किसी व्यक्ति को बेची है, जिससे पुलिस को ये हमने जानकारी भी दे दी। उसके अलावा इन्हों से जब हम जब मामला पूरा मालूम करना चाहा तो मालूम पड़ा कि ये पुड़िया इनको कोई रानी करके एक लड़की है एकता कॉलोनी की, वो इनको पुड़िया बेचती है और वो इनसे चोरी का माल भी खरीदती है, ये ऐसा इनका कहना है। उसके अलावा ऐसे 3-4 मेडिकल वाले हैं जो इनको एक नशीला इंजेक्शन देते हैं, 120 रुपये में इंजेक्शन देते हैं। वो जब उसकी हमने जांच शुरू करी, ये उसकी दुकान पे गया, इंजेक्शन वाले की दुकान पे भी गया, वहाँ से इसने इंजेक्शन ख़रीदा और जैसे इसने इंजेक्शन ख़रीदा, मीडिया के माध्यम से हमने इसका पूरा स्टिंग ऑपरेशन करा, जिसके फुटेज पूरे मीडिया के पास है। मीडिया ने पूरा इसका वीडियो बनाया है। और बस यही कहना चाहता हूँ, इन नशेड़ियों जिनको इन युवाओं को जो नशे की लतों में लगा रहा है, ऐसे मेडिकल संचालक और जो इन खुले में ये ड्रग्स बेच रहे हैं उन पर कार्रवाई होना चाहिए।
कौन कौन से मेडिकल इसमें शामिल है?
इसमें अभी तक एक मेडिकल का नाम मालूम पड़ा है, अरिहंत मेडिकल, और भी दो मेडिकल और हैं जिनका नाम भी शायद पुलिस प्रशासन के पास आ चुका है और वो इन पूछताछ में इन्होंने कबूल लिया है।
साइकिल कहाँ से चोरी हुई?
साइकिल मेरे घर से जैन कॉलोनी बंगला नंबर 47 से मेरे घर के बाहर से चोरी हुई है।
वहाँ से चोरी हुई मिली कहाँ पे?
ये साइकिल जब पुलिस इनको पकड़ा तो इन्होंने बताया वहाँ पे चौकन्ना बालाजी के पीछे रहते हैं लोग, वहाँ से पुलिस गई, पुलिस प्रशासन ने वहाँ से जब्त करी है।
एकता का।
मेडिकल पर ड्रग्स बिकने वाले मामले को आपने
कौन व्यक्ति है जिसके पास से?
ये मालूम नहीं कौन है।
मेडिकल से ड्रग्स बिकने वाले मामले को आपने उच्च अधिकारी से अवगत कराया, क्या है पूरा
जी, मैंने ADM madam Neha ji madam को भी करा है, एसडीएम मैडम को भी करा है, एडिशनल एसपी साहब को भी फ़ोन करा है कि इसमें कुछ मेडिकल वाले हैं जो नशे का इंजेक्शन ऑन बेच रहे हैं, जिसको लगा के ये चोरियाँ करते हैं, और उनको संज्ञान में डाल दिया है। उनका वीडियो भी हमने स्टिंग करवाया है, मीडिया बंधुओं के माध्यम से, आप सभी के माध्यम से हमने एक वीडियो भी बनवाया है जो आप सभी के पास पहुँच गया है।
आपका नाम?
रोशन वर्मा, Neemuch.
Neemuch में ड्रग्स का कारोबार एकता कॉलोनी की झोपड़पट्टी से लेकर चाय सुट्टा दुकान तक चल रहा है। Neemuch की एकता कॉलोनी के कुछ एरिए, अंबेडकर कॉलोनी के कुछ हिस्से, खारी कुआं और चाय सुट्टा की दुकानों पर ड्रग्स तो बिकता ही है, साथ में एमडी के बेचने के मामले भी पहले यहां सामने आ चुके हैं। Neemuch में पुलिस ने पहले भी एमडी और स्मैक के मामले में कई लोगों को पकड़ा है, तो कई अभी भी इस धंधे में लिप्त हैं। रानी, पतंग, राजा तो पहले गिरफ्तार हो चुके हैं, वहीं सद्दू, शादाब शिकायत होने के बाद भी गिरफ्तार नहीं हुए हैं। ये वही लोग हैं जो युवाओं को नशे की लत लगाकर उनका जीवन बर्बाद कर देते हैं। Neemuch थाना प्रभारी सौरभ शर्मा ने कहा कि साइकिल चोरी के इस मामले की हम जांच कर रहे हैं। ड्रग्स का एंगल सामने आया है, शिकायत हुई है जिस पर जांच कर रहे हैं।
साइकिल चोरी का ये मामला है कि कल दिनांक को एक साइकिल चोरी हो गई थी जैन कॉलोनी, बंगला नंबर 47 जैन कॉलोनी से। तो फरियादी ने आके जब वो घर पहुंचा तो उसकी साइकिल वहां पर नहीं थी, तो उसने आसपास के जो सीसीटीवी फुटेज वगैरह थे उसको उसने देखा, तो उसमें उसको दो लड़के नजर आए, जिसमें एक का नाम जो है वो करण उर्फ कन्नू बैरागी और दूसरा जो लड़का है काना जाटव बिहारगंज, वो उनको दोनों को जानता था। तो आज सुबह उसने पता किया होगा तो उक्त दोनों आरोपियों को, दोनों लड़कों को साथ में लेकर वो थाने आया। तो उसके बाद पुलिस के द्वारा एफआईआर की गई है और अग्रिम कार्रवाई की जा रही
सर शिकायत करता कौन?
है। शिकायतकर्ता जो हैं वो रोशन वर्मा, पिता रतन लाल जी वर्मा, जाति स्वर्णकार, उम्र 37 साल, निवासी बंगला नंबर 47 जैन कॉलोनी।
सर, साइकिल किसको बेची गई थी?
हाँ, साइकिल आरोपियों को भी साथ में लेके आए हैं, तो वो जांच का विषय है और जिसमें विवेचना जारी है।